हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस नई वीडियो में। और आज की इस क्लास में हम gravity model, retail law of retail gravitation, breaking point theory, इन सभी को डिस्कस करेंगे। और आपके सामने ये एक कैलकुलेशन दिखाई दे रही होगी, इसको आप इस क्लास के एंड तक बहुत अच्छे तरीके से समझ जाएंगे। इससे रिलेटेड सवाल भी आए हैं पीवाईक्यू में, वो भी मैं आपको बताऊंगा। ब्रेकिंग पॉइंट से रिलेटेड आपने सवाल देखे होंगे, कैलकुलेशन से रिलेटेड वो सवाल होता है, तो इसे कैसे करके सॉल्व करते हैं पहले हम पूरी थ्योरी को समझेंगे और उसके बाद फिर इस सवाल को भी समझेंगे। तो इस क्लास के बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं होने वाली है। और नोट्स आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएंगे। ये हमारी एक सीरीज़ है, अगर आप playlist में जाके देखेंगे तो उसमें models and theories in geography दिखाई देगा आपको, जिसमें मैं सभी मॉडल्स और थ्योरीज को जो भी Geography में है, जो कि किसी एक बुक में भी नहीं मिलते हैं, उन सभी को मैं यहाँ पर एक playlist में बनाने वाला हूँ। हालांकि इन वीडियोज़ में थोड़ा डिले होता है, लेकिन समय समय पर वीडियोज़ आती रहेंगी, क्योंकि हम डेली क्लासेस करते हैं रिवीजन और प्रैक्टिस का, तो उसमें आप अगर नहीं जुड़े हैं तो ज्वाइन कर लीजिए। और ये समय समय पर क्लासेस जो थ्योरी से रिलेटेड, मॉडल से रिलेटेड जो भी Geography में है वो सब आते रहेंगे। ये मेरे द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है, मेरा नाम है अंकित कुमार और ये हमारा नया कोर्स है। अगर आपने अभी तक इसमें एनरोल नहीं कराया है तो आप एनरोल करा सकते हैं। ये हमारे नेक्स्ट सेशन के लिए पेड कोर्स है, ऐसी कोई ज़बरदस्ती नहीं। आपको चाहे एनरोल कराना है तो कराइए, नहीं कराना है तो कोई बात नहीं। ठीक, advance course on geography for 2022, इसमें आपको ये सारी फैसिलिटीज़ मिलेंगी। और ये क्या-क्या चीज़ें इसके अंदर मिलने वाली, तो इसमें डिटेल ये वाली वीडियो है, इस थंबनेल से आपको वीडियो देखनी है तो उसमें आपको डिटेल में सारी चीज़ें बताई जाएंगी कि क्या-क्या आपको इसमें मिलने वाला है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो इसमें आपको मिलेंगी। 80 प्लस क्वेश्चन टारगेट है, पेपर 2 Geography के लिए स्ट्रक्चर्ड कोर्स है, कंप्रिहेंसिव सिलेबस कवर किया जाएगा, 6 महीने से ज़्यादा ये कोर्स चलेगा समय इसका। बाकी ये सब इसकी इंपॉर्टेंट्स हैं, तो आप इसको वीडियो में जाकर देख सकते हैं जो मैंने आपको भी रिकमेंड किया है। ये यहाँ पर playlist बनी हुई है, किस नाम से playlist बनी हुई है, Geographical technique का एक तो चल रहा है, हमने इसमें कार्टोग्राफी और आपका मॉर्फोमेट्रिक एनालिसिस कवर कर लिया है, बाकी रिमोट सेंसिंग जल्दी शुरू होने वाला है। ये वो playlist है Models and Theories के नाम से। यहाँ पर हमने von Thunen, Smith, Weber, Christaller, Losch, industrial location theory, इसके अलावा और भी थ्योरीज हैं जिनको कवर किया है। आज हम ये थ्योरी कवर करने वाले हैं। ये मेरे बारे में कुछ बातें हैं जो आपको मुझसे कनेक्ट करने में आसानी रहेगी। ये सारे नोट्स आपको कहाँ पर मिलेंगे, इसके नोट्स भी आपको मिलेंगे फ्री में, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपको नोट्स मिलेंगे यहाँ पर Geography with Ankit. ध्यान से देखिए, ये हमारा मेन चैनल है और यहाँ पर मैं ब्रॉडकास्ट करता हूँ, ठीक। सिर्फ इसमें यहाँ पर इस वाले चैनल पर मैं मैसेज कर सकता हूँ सिर्फ। तो यहाँ पर आपको नोट्स मिलने वाले हैं। ये हमारा डिस्कशन ग्रुप है, वैसे तो अभी इसमें और ज़्यादा स्टूडेंट हो चुके हैं, लेकिन पुराना स्क्रीनशॉट है, है ना। तो यहाँ पर आप डिस्कशन कर सकते हैं, कोई भी आपको क्वेश्चन पूछना है, कोई क्वेरी है तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। नोट्स आपको यहाँ से मिल जाएंगे, सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। व्हाट्सअप फुल हो चुका है इसलिए अब यहाँ पर और यहाँ पर मैं आपको ज्वाइन करवाता हूँ, लेकिन आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं अगर आपको क्वेरी है किसी भी तरीके की पेड, पेड क्लासेस रिलेटेड या कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पेड ग्रुप है, ओके। ये डेली टाइमिंग है हमारा, तो इसमें आप ज़रूर से इनरोल, सुबह सुबह डेली लाइव क्लास होती है हमारी यूट्यूब पर। आठ से नौ बजे हम रिवीजन क्लास करते हैं, सुबह आठ से नौ बजे डेली रिवीजन क्लास होती है और P Y Qs M C Qs practice करते हैं हम। अभी हमने 2020 से 2012 तक के सीरीज स्टार्ट की है पी वाई क्यूज़ की। ये आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। 10 से 11 बजे डेली हम शुरू करते हैं। 2020 का हमने शुरू कर दिया है, 50 क्वेश्चन कवर कर दिए, आगे नेक्स्ट पार्ट करेंगे, तो इसमें आप ज्वाइन कीजिए डेली, ठीक है। और ये सारे इंपॉर्टेंट जो ग्रीन हो चुके हैं ये हम कर चुके हैं कवर, बाकी और इसमें ऐड होते रहेंगे। आज हम तीन चीज़ें कवर करने वाले हैं, gravity model, law of radial gravitation, breaking point theory. इन तीनों को हम आज कवर करेंगे और ये हिंदी इंग्लिश दोनों में है, तो आपको परेशान होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। Models in geography, models in geography, models क्या होते हैं? तो भूगोल में ये जो मॉडल है, मॉडल को हिंदी में बोलते हैं प्रतिमान। प्रतिमान निष्ठापन के संदर्भ में द्वितीय विश्व युद्ध, ये जो मॉडल्स हैं Geography में, ये क्वांटिटेटिव रिवोल्यूशन, मैथमेटिकल तरीके से कॉन्सेप्ट्स को या कोई भी अगर फिनोमिना हमारे पृथ्वी पर घटित हो रहा है जिसका मनुष्य से संबंध है, और क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन भी नाइनटीन सिक्सटीज़ के दौर पर भारत में, सॉरी Geography में आपको नजर आता है। लेकिन अगर हम मॉडल्स की बात करें तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, ये एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया है, आपको अगर याद हो तो ये एग्जाम में आपसे क्वेश्चन भी पूछा गया है कि भूगोल में जो मॉडल है, मॉडल की शुरुआत कब से हुई है। तो भूगोल में मॉडल्स को इस्तेमाल किया जाना और ये सब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मात्रात्मक क्रांति के रूप में इन मॉडल्स का प्रयोग किया जाना शुरू हुआ, जिसे हम पैराडाइम शिफ्ट बोलते हैं। पैराडाइम शिफ्ट क्या होता है? पैराडाइम एक शब्द है जो कि ये बताता है कि वर्तमान समय में अगर कोई नया विचार है, कोई नया इनोवेशन है, तो पहले से जो कॉन्सेप्ट है वो इसको अभी सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा है, एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, तो इसके लिए नया एक कॉन्सेप्ट जन्म लेता है, इसको पैराडाइम बोलते हैं। जो नया अब इनोवेशन है उसको नया विचार ही फिर एक्सप्लेन कर पाएगा, तो पैराडाइम है। तो ये शब्द पैराडाइम इस्तेमाल किया गया था किसके द्वारा? टी एस कुहन के द्वारा ये इस्तेमाल किया गया था। इनकी बुक है the structure of scientific revolution, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। पैराडाइम किसने दिया है? टी एस कुहन ने दिया है। The structure of scientific revolution 1962 में इन्होंने ये शब्द दिया है, जिसके बाद ही भूगोल में ये जो वैज्ञानिक क्रांतियां हैं ये स्थापित हुई हैं। नए नए प्रतिमान यानी कि मॉडल्स को Geography में इंट्रोड्यूस कराया गया है। ये मॉडल्स का क्या काम होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सूचना को और आकर्षक तरीके से, जैसे हमारे हम कई सारे मॉडल पढ़ते हैं ना, इंडस्ट्री के लोकेशन से रिलेटेड मॉडल, एग्रीकल्चर के लोकेशन से रिलेटेड मॉडल, माइग्रेशन से रिलेटेड मॉडल। अगर हम इनको केवल जनरलाइज तरीके में बात करेंगे तो फिर ये उतना समझ में नहीं आएगा। लेकिन अगर हम कोई एक सिद्धांत बना देंगे, कोई एक मॉडल बना देंगे, थ्योरी, तो उससे हम ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन को और उसको इंगेजिंग तरीके से, इंटरेस्टिंग तरीके से, आकर्षक तरीके से हम उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसलिए Geography में मॉडल्स की आवश्यकता पड़ती है। ये भी बेस है, बेस मैं अभी बना रहा हूँ, आगे जो मॉडल्स आने वाले हैं उनके लिए। उदाहरण के लिए अगर हम बात करें तो पृथ्वी की जो संरचना है, इससे इसके संबंध में जो पूर्व के सिद्धांत थे, अभी इसमें बोला जा रहा है पैराडाइम शिफ्ट होता है। पैराडाइम शिफ्ट मतलब जो नया अब विचार है, जो नया एक इनोवेशन है, खोज है, उसको पुराना विचार एक्सप्लेन नहीं कर पाता है। तो इसी जैसे शुरुआती दौर में आपने देखा होगा कि कॉन्टिनेंट स्टेशनरी माने जाते थे, जितने भी कॉन्टिनेंट है वो सब स्टेशनरी हैं। लेकिन धीरे धीरे समय के साथ जब हमारे पास नए नए इनोवेशन सामने आने लगे कि क्लाइमेट और वहाँ का जो फिजियोग्राफी है उसमें हमें कोरिलेशन होता हुआ नहीं दिखाई दिया, तो नए विचारों ने जन्म लिया जिसको हम प्लेट टेक्टोनिक्स के नाम से जानते हैं। और जो वर्तमान समय की महाद्वीप और महासागरों से उत्पत्ति के संबंध में जो भी समस्याएं हैं उनको प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करता है, है ना, कि किस तरीके से ओशन का ओरिजिन हुआ है, किस तरीके से प्लेट्स मूव करती हैं, तो ये इसको एक्सप्लेन करता है। तो पैराडाइम शिफ्ट हुआ, तो ऐसे ही पुराने विचार Geography में नए जो विचार हैं वो जन्म लेते हैं और वो नए इनोवेशन को अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। और ये सब सेकेंड वर्ल्ड वॉर और नाइनटीन सिक्सटीज़ के बाद होने वाली सारी घटनाएं हैं, क्वांटिटेटिव मॉडल्स, मेथड्स, ये सब यहाँ पर स्टार्ट होते हैं। थॉमस कुहन के प्रभाव से विभिन्न मॉडल का विकास हुआ, अलग अलग मॉडल जो है इनका प्रभाव रहा है। इन्होंने जब ये स्ट्रक्चर ऑफ साइंटिफिक रेवोल्यूशन दिया है, इसके अलावा इसमें Geography में क्वांटिटेटिव टेक्निक्स, मॉडल, मेथड्स, इन सबको अप्लाई किया जाने में Peter Haggett, Chorley, Berry, David Harvey, Richard Peet, इन सब का एक इंपॉर्टेंट रोल है। ये आप सभी जानते हैं। जब हम ब्रिटिश Geography पढ़ते हैं तो वहां पर ये हमने नाम पढ़े हुए हैं। ये सारे नाम ऐसे नहीं कि आपने सुने नहीं होंगे, सब सुने होंगे। Peter Haggett, Richard Chorley, Berry, David Harvey, Richard Peet. इनमें से आपको मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है एंटीपोड नाम की जो पत्रिका है वो इनमें से किस स्कॉलर ने लिखी है, जो भी मैंने नाम लिए हैं, ठीक है। एंटीपोड किसने लिखी है ये पत्रिका, तो ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ए मॉडल या फिर जो मॉडल हम किसी को कह सकते हैं, प्रतिरूप या मॉडल, वास्तविकता का आदर्शीकृत प्रतीक होता है, यानी कि जो एक्चुअल चीजें दिखाई देती हैं, एक आइडियलाइज्ड सिंबल होता है रियलिटी का। क्या एक मॉडल या फिर एक प्र, इसको प्रतिमान हम कह सकते हैं, जिसको हम रिसर्च या अनुसंधान के क्षेत्र में दृष्टिपथ का कार्य करता है। ठीक है, जिससे हम एक मॉडल के मॉडल से फिर हम क्या कर सकते हैं, उससे हम रिसर्च कर सकते हैं, जो, जो हमें एक विजन देता है, जिससे हम आगे रिसर्च उस फील्ड में कर सकें। There can be a model theory by which the data, जो डाटा होता है जिसकी मदद से जो डाटा है उसको सिंथेसाइज किया जा सकता है। ज्योग्राफिकल स्टडीज में patterns are helpful in conducting locational analysis. ठीक है, ये जो पैटर्न्स होते हैं ज्योग्राफिकल स्टडीज में वो लोकेशन एनालिसिस को करने के लिए हेल्पफुल होते हैं, कि जिससे हमें पता लगता है कि कोई भी फिनोमिना किस पैटर्न में घटित हो रहा है जो एक पर्टिकुलर एरिया में, और डिमार्केट करने में मदद करते हैं उस एरिया को of influence of settlement. Settlement के संदर्भ में यहाँ पे बात कर रहे हैं। अतः जो मॉडल होता है, अतः मॉडल के सिद्धांत, नियम, समीकरण होते हैं जिनके द्वारा भौगोलिक अध्ययन को प्रभावी बनाकर सरलतम रूप से प्रदान किया जा सकता है। यानी कि जो भी हम अध्ययन कर रहे हैं भौगोलिक अध्ययन, उसको सरलतम रूप से बहुत ईजीएस्ट तरीके से कैसे समझाया जा सकता है, समझा जा सकता है, कंपेयर किया जा सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को उसमें इनकॉर्पोरेट किया जा सकता है। इसलिए हम मॉडल को बनाते हैं। मॉडल के द्वारा किसी भी भौगोलिक स्थिति की वास्तविकता को आसानी से समझा जा सकता है। पीटर हैगेट के अनुसार 1967 में प्रतिरूप या मॉडल एक ऐसी वैज्ञानिक विधि है जिसमें वास्तविकता विद्यमान जटिल अंतर संबंधों को सरल झलक मिलती है। यानी कि जो मॉडल होता है, modelling is a scientific method which gives a simple glimpses of the complex interrelationship existing in reality. तो ये मॉडल्स, मॉडल को समझाया है पीटर हैगेट ने कि मॉडल क्या होता है। ठीक है, अब Geography में, Geography में हम जानते हैं कि बहुत सारे फिनोमिना होते हैं, माउंटेन कैसे बन रहा है, माइग्रेशन कैसे हो रहा है, ये Physical Geography से लेकर के और ह्यूमन Geography तक मॉडल्स की भरमार है, मतलब फिनोमिना की भरमार है, कई सारे परिघटनाएं घटित हो रही हैं। तो उन सभी घटनाओं को अंतर संबंध, उनका इंटर रिलेशनशिप दर्शाने के लिए Geography में भी मॉडल्स की आवश्यकता होती है, क्योंकि हम Geography को मानते हैं कि Geography नेचुरल साइंस है, नेचुरल साइंस से इसका संबंध है। तो नेचुरल साइंस में हर एक चीज को हम बहुत ही जनरलाइज वे में नहीं एक्सप्लेन कर सकते, हमें कॉज एंड इफेक्ट का रिलेशनशिप को शो करना होगा, तो जो, जो हम कब कर पाएंगे, जब हमारे पास मॉडल्स होंगे। तो इन्हीं मॉडल्स की मदद से हम Geography में कॉज एंड इफेक्ट का रिलेशनशिप को शो करते हैं। अब सबसे पहला हमारे पास आज का मॉडल आता है जिसको बोलते हैं ग्रेविटी मॉडल।
हिंदी इंग्लिश दोनों है। ग्रेविटी मॉडल एक बहुत इंपॉर्टेंट मॉडल है। जैसे आपने ग्रेविटी तो हर किसी ने सुना है, हम बचपन में छः सात आठ में पढ़ चुके हैं ग्रेविटी। ग्रेविटी न्यूटन का जो मॉडल है उससे इन्फ्लुएंस है। न्यूटन का ग्रेविटी मॉडल क्या कहता है कि किसी भी किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप ऊपर की तरफ उछालेंगे तो वापस से वो अर्थ के सरफेस तक आएगा। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी उस पर काम कर रही है। हमारी अर्थ की जो ग्रेविटी है, अर्थ हमारा चुंबक की तरह काम करता है, उसकी कोर में बार शेप में चुंबक, हम कह सकते हैं कि चुंबक की तरह उसका नॉर्थ और साउथ पोल है, वो काम करता है, इसलिए वो सारी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करती है, है ना। नेचुरल साइंस में हर एक फिनोमिना का, जैसे अभी ऑब्जेक्ट ऊपर उठाना, मैंने ये एक एग्जांपल दिया, उसका एक कारण होता है। तो वैसे ही इसी चीज को ध्यान में रखते हुए Geography में भी नाइनटीन सिक्सटीज के दौर में हमने इसी तरह की कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को आगे प्रमोट करने का प्रयास किया Geography में। तो इसी के संदर्भ में जो ग्रेविटी है, ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट है, ग्रेविटेशनल थ्योरी है न्यूटन की, उसको Geography में अप्लाई करा। किस लिए? तो यहाँ पर अब बताया जा रहा है आपको, जो गुरुत्व प्रतिरूप है या फिर ग्रेविटी मॉडल है, विभिन्न केंद्रों के प्रभाव क्षेत्रों के आकार का आकलन करने की सबसे उपयुक्त मेथड है, ये सबसे रेलेवेंट रिलेटिव रेलेवेंस मेथड है। यानी कि क्या कहना चाह रहा है आसान शब्दों में अगर हम इसे कहें तो मान लीजिए ये एक कोर एरिया ये है, एक कोर एरिया ये है, एक कोर एरिया ये है, तो अलग अलग कोर एरियाज हैं, है ना। इनका अपना इन्फ्लुएंस एरिया होगा, इसका अपना इन्फ्लुएंस एरिया, इसका अपना इन्फ्लुएंस एरिया, इन सब का अपना अपना इन्फ्लुएंस एरिया है। तो अलग अलग केंद्रों के प्रभाव क्षेत्र, इसका प्रभाव क्षेत्र कहाँ पर होगा? जैसे कोई भी एक सेंटर पॉइंट होता है किसी सिटी का, तो उसका इफेक्ट कहीं ना कहीं तक तो होगा ना, एक लास्ट पॉइंट होगा उसका कि यहाँ तक इसका ये इन्फ्लुएंस एरिया है, इसके बाद इस दूसरे सेंटर पॉइंट का इन्फ्लुएंस एरिया जाएगा, लोग यहाँ पर जाना ज़्यादा पसंद करेंगे, इस कोर एरिया में ज़्यादा जाना पसंद करेंगे। क्यों? क्योंकि दूसरे में जाने पर उनको नुकसान हो सकता है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, वो सब हमने पहले पढ़ा हुआ तो आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि सीरीज में सारी चीज़ें पढ़ना तो समझ में आता है, है ना। तो जो अलग अलग केंद्र हैं उनका प्रभाव क्षेत्र और इनका आकार, इसको कैसे करके आकलन किया जाए, इसका कैसे कैलकुलेट किया जाए, इसको मेजर करने के लिए ग्रेविटी मॉडल सबसे एक रिलेवेंस मेथड हो सकता है, जिसे फिजिकल जो साइंस है या फिजिक्स है इससे लिया गया है। और ये किससे इन्फ्लुएंस है, मैंने पहले बताया आपको, ये न्यूटन का जो ग्रेविटेशन थ्योरी है उससे लिया गया है। इसके अनुसार ये जो लाइन लिखी हुई है ना बोल्ड करके रेड कलर में, और ये हिंदी में ही इसको लिखा हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में डायरेक्टली यहीं से सवाल पूछता है कि the potential power of attraction between two bodies increase with the with the product of their mass. Exam में क्वेश्चन पूछा ना मास से, वो मास है, कई लोगों ने उसको डेंसिटी या डिस्टेंस लगा दिया होगा, लेकिन वो मास है। यानी कि जो दो पदार्थ हैं या दो प्लेसेस हैं।
उनका आपस में जो इंटरेक्शन है, इसको हम Geography में ऐसे ले सकते हैं, उनके बीच में आपस में जो आकर्षण है वो उनके मास यानी कि उनके द्रव्यमान, जितना उनका आकार होगा उस आकार का गुणन, उसका आकार का अनुपात में बढ़ेगा, और इनके बीच में जो डिस्टेंस है, अगर डिस्टेंस ज्यादा होगी तो इसके अपोजिट संबंध होगा। यानी कि जैसे देखिए इसका आकार जितना बड़ा होगा, अभी इतना बड़ा आकार है, अब इतना बड़ा आकार हो गया, तो जितना दोनों का मास ज्यादा होगा, जैसे दो चुंबक हैं, दो चुंबक जितने बड़े होंगे तो उनका फोर्स उतना ही ज्यादा होगा। चुंबक अगर छोटे हैं तो फोर्स कम होगा। अगर चुंबकों को हम पास लेके आए तो वो एक दूसरे को जल्दी अट्रैक्ट करेंगे, उनमें ज्यादा फोर्स आ जाएगा, और अगर हम उनको दूर लेके जाएंगे तो, तो उतना ही उनमें फोर्स कम होगा। जाहिर सिंपल सी बात है। तो वही चीज यहाँ पे कही जा रही है कि दो पदार्थों को अगर आप उनका आकर्षण देखना चाहते हैं या दो क्षेत्रों का, तो उनका दूरी या उनका मास, मास यानी उनका आकार जितना बड़ा होगा तो उनमें उतना ही ज्यादा इंटरेक्शन होगा, और अगर उनमें डिस्टेंस जितना दूर हो, उनमें जितनी ज्यादा डिस्टेंस होगी तो उनका इंटरेक्शन उतना ही कम होगा। तो हम कह सकते हैं कि उनके मास के ये पॉजिटिव कोरिलेट होते हैं और इनका जो दूरी होती है, डिस्टेंस होता है, उसके ये नेगेटिव या इनवर्स कोरिलेट होता है। ठीक है, तो इस, इस मेथड को, इस मॉडल को सबसे पहले Geography में बिशप जॉर्ज बर्कले ने, किसने? बिशप जॉर्ज बर्कले ने 1913 में, ठीक है, भूगोल में दूरी और इंटरेक्शन इसके बीच में संबंध को दर्शाने के लिए बिशप जॉर्ज बर्कले ने 1913 में, हेनरी केरी ने 1858 में, रेवेंस्टीन ने, रेवेंस्टीन का लॉ ऑफ माइग्रेशन है ना, तो वो इसी से इन्फ्लुएंस है, रेवेंस्टीन ने 1885 में और हर्बर्ट स्पेंसर ने उन्नीस सौ अठारह सौ बयानवे में लिखा है। ये जो सभी स्कॉलर हैं ये क्या बताना चाह रहे हैं कि दूरी और इंटरेक्शन, डिस्टेंस और इंटरेक्शन में क्या कोई रिलेशन है या नहीं है, इसको शो करना चाह रहे हैं, डिस्टेंस और इंटरेक्शन को शो करना चाह रहे हैं। जो हर्बर्ट स्पेंसर हैं ये सब है। These work are considered about the distance, decay and gravity model, और इन सभी के मेथड्स को हम डिस्टेंस, डीके और ग्रेविटी मॉडल के बारे में जानते हैं। रॉयली का मेथड है, जो कि रॉयली ने ये जो Retail Gravitation है, जिसको हम खुदरा बाजार संबंधी समस्या है, ये क्या है भी आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। ठीक है, 1929 में इसको दिया है इस मेथड को, जिसमें किसी स्थान के द्वारा नगरीय केंद्र से प्राप्त किए गए फुटकर व्यापार की मात्रा उस नगर की जनसंख्या के प्रत्यक्ष अनुपात में तथा उस स्थान और नगर के मध्य दूरी के दूरी में वर्ग के विपरीत अनुपात में होती है। वही बात कह रहा है जो अभी आपको ऊपर समझाई है। अगर आपको देखना है।
किसी क्षेत्र में कितना व्यापार होता है, ठीक है, तो तो ये व्यापार नगर के केंद्र से हम देखें, नगर का केंद्र जितना बड़ा होगा तो इसका व्यापार उतना ही ज्यादा होगा किसी पर्टिकुलर एरिया से। और अगर इन एरिया में या जो स्थान है और नगर का केंद्र, इनके बीच में जितना डिस्टेंस होता जाएगा तो ये व्यापार उतना ही कम होता जाएगा। तो इसे व्यापार खुरदुरा मूल्य कहते हैं। ये रॉयली के द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में दिया गया है, माइग्रेशन से रिलेटेड मॉडल भी दिया है, है ना। अब इसको हम कैसे करके एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे, ये जनसंख्या है, ये पॉपुलेशन ऑफ प्लेस वन और इनटू, क्योंकि इनके बीच में गुणा का निशान होगा, और पॉपुलेशन प्लेस टू, ठीक है। डिवाइड करना है इसको डिस्टेंस से, डिस्टेंस स्क्वायर, यानी डी मतलब द डिस्टेंस है, तो इसको दोनों जो पॉपुलेशन सेटलमेंट है उनके बीच का डिस्टेंस। अभी वो ब्रेकिंग पॉइंट कैसे सॉल्व करना वो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। और अ का मतलब है जो ये कांस्टेंट यहाँ पर वेरिएबल होगा उसको लिखा जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इसको लिखा हुआ भी है, आई मतलब इनके बीच में। अभी इसको या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं, गुरुत्व मॉडल के आधार पर दो स्थानों के बीच में जो इंटरेक्शन हो रहा है उसको ऐसे भी कैलकुलेट किया जा सकता है। आई को हम कह सकते हैं interaction, P one P two population है प्लेस वन और प्लेस टू, और डी माने डिस्टेंस, दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है, ठीक है। उन्होंने इस आधार पर व्यापारिक क्षेत्रों की जो पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया, यानी कि जो भी इंटरेक्शन होता है किस किन क्षेत्रों में, व्यापारिक क्षेत्रों में, तो इसका अध्ययन करा उन्होंने इस अपने मेथड्स के अनुसार पर, ये जो रॉयली है, रॉयली ने, ठीक है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो गुरुत्व मॉडल है इनके द्वारा अधिवास यानी कि सेटलमेंट के सेटलमेंट अधिवासों के जनसंख्या का आकार और उनका प्रभाव क्षेत्र का विस्तार, जनसंख्या का प्रवास, व्यापारिक क्षेत्रों के मध्य सीमा का निर्धारण आदि आदि किया जा सकता है। यानी कि इस ग्रेविटी मॉडल के अनुसार हम इन इन फिनोमिना का स्टडी कर सकते हैं कि जो अधिवास है उनका आकार कितना है, उसका प्रभाव क्षेत्र कितना है। देखिए प्रभाव क्षेत्र हमेशा आएगा कि कहाँ पर इन्फ्लुएंस एरिया, कितना इन्फ्लुएंस एरिया है और इनका क्या इंटरेक्शन है या नहीं है दूसरे सेंटर पॉइंट से, किसी पर्टिकुलर जो क्षेत्र से, ठीक है। और क्या ये प्रवास में भी इसको अप्लाई किया जा सकता है? बिल्कुल, प्रवास यानी माइग्रेशन में भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जी के जिफ ने भी इसको अप्लाई किया है अपने मॉडल में, जो प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एफर्ट है, ठीक है, तो इसको भी अप्लाई किया है। लेकिन जेम्स ने, जेम्स एवं मार्टिन के अनुसार जो ग्रेविटी मॉडल है, न्यूटन का ग्रेविटी नियम है, गुरुत्व नियम के नियम पर आधारित है, आइसोमॉर्फिक रिलेशनशिप पर प्रथम बार विवेचन स्टीवर्ट ने उन्नीस सौ सैंतालीस में किया था। ये भी याद रखना, आइसोमॉर्फिक रिलेशनशिप पहली बार स्टीवर्ट ने उन्नीस सौ सैंतालीस में किया है। अब सबसे पहला आ जाएगा नगर प्रभाव के सीमांकन से संबंधित गुरुत्व सिद्धांत। अभी जो ग्रेविटी मॉडल है ना, इसको अलग-अलग तरीके से अपने अलग-अलग फिनोमेना के संदर्भ में इसको अप्लाई किया गया है। पहला है नगर प्रभाव क्षेत्र। नगर प्रभाव क्षेत्र मतलब जो सिटी का इन्फ्लुएंस एरिया है, मान लीजिए कोर एरिया सिटी, इसका इन्फ्लुएंस एरिया कहाँ तक है, तो ग्रेविटी मॉडल इसको कैसे करके डिफाइन करेगा, सिटी के जो इन्फ्लुएंस एरिया है उसको कैसे डिफाइन करेगा। तो इसका, इसके बारे में जो प्रोपाउंड है इस मॉडल को City influence area के बारे में, तो ये अमेरिकी अर्थशास्त्री हेनरी चार्ल्स कैरी, कैरी का नाम हम पढ़ते हैं एच सी कैरी, कैरी ने उन अठारह सौ अट्ठावन में दिया था, ठीक है, कि नगर का प्रभाव क्षेत्र कहाँ तक होता है उसको डिमार्केट करना, ठीक है। तो सत्रह सौ तिरानवे से सेवेंटी नाइन तक इनका ये टाइम पीरियड है। अठारह सौ अट्ठावन में इन्होंने अपना ये मॉडल दिया था, जिसका आधार क्या है, ग्रेविटी मॉडल है, न्यूटन का ग्रेविटी मॉडल है, उससे लिया है इन्होंने। इसे अंतरक्रिया नियम या इंटरेक्शन मॉडल भी इसे कहते हैं। ये मॉडल, इस, इस लाइन को बहुत ध्यान से समझ लेना कि ये जो मॉडल है नगर प्रभाव क्षेत्र का सीमांकन, दो क्षेत्रों के बीच, एक क्षेत्र ये है ए और एक क्षेत्र ये है बी, दो क्षेत्रों के बीच संबंधों को तर्कसंगत तरीके से, यानी कि लॉजिकल तरीके से जांचने का कार्य करता है, जिसको हम इस सूत्र से कैलकुलेट कर सकते हैं। केरी के अनुसार जो जनसंख्या है, नगरीय जनसंख्या का आकार और दूरी के अनुपात में उसका प्रभाव क्षेत्र होगा, में ही उसका प्रभाव क्षेत्र होगा। यानी कि केरी के अनुसार जो नगरीय जनसंख्या है, इस क्षेत्र की जनसंख्या और इस क्षेत्र की जनसंख्या, ठीक है, नगर की जनसंख्या तथा दूरी के अनुपात में ही उसका प्रभाव क्षेत्र होता है। नगर की जनसंख्या जैसे बढ़ती है, मास जैसे बढ़ता है, इंटरेक्शन बढ़ता है और प्रभाव क्षेत्र भी उसका इंक्रीज होता जाएगा। पॉपुलेशन बढ़ेगी तो इसका प्रभाव क्षेत्र क्या होगा, इंक्रीज होगा, इन्फ्लुएंस एरिया बढ़ता रहेगा और बढ़ेगा। और जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता है तो फिर ये इन्वर्स रिलेशन होता है, वही चीज कही जा रही है। इसे हम सिंपली इस फॉर्मूले से एक्सप्लेन कर सकते हैं जो कि पीछे फॉर्मूला बताया गया है, ठीक है। अब इस यहाँ पर देखिए इसको फॉर्मूले को और एक्सप्लेन किया जा रहा है कि जैसे अभी हमने ये पीछे फॉर्मूला देखा है ना, पी वन, पी टू और डी डिस्टेंस, तो ये देखिए प्लेस ए है, ये प्लेस बी है, इनके बीच में जनसंख्या देखिए इसका ए का है चालीस सैकड़ा हजार दस हजार लाख ना, इसको आप देख लीजिए, तो यहाँ पर है चार लाख और ये है आपका दो लाख, ओके। इनके बीच में डिस्टेंस, ये तीसरा है सी, ये है पाँच हजार, इनके बीच में डिस्टेंस ये पंद्रह किलोमीटर है ए और सी के बीच में, बी और सी के बीच में दस किलोमीटर और इन दोनों के बीच में बीस किलोमीटर। कैसे निकालेंगे, अगर हमें ए बी के बीच का इंटरेक्शन निकालना है तो दोनों की जनसंख्या का गुणनफल और जितना डिस्टेंस है उसका डिवाइड कर देंगे, क्योंकि यहीं पे तो यहाँ पे दिया हुआ है डी। तो देखिए ए बी के बीच का अगर हमें इंटरेक्शन निकालना है तो चालीस और ये ये तो चालीस हजार लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर ज्यादा लिखा हुआ है, तो चालीस हजार और ये बीस हजार, इन दोनों का गुणनफल और बी से डिवाइड करना है। जीरो से जीरो सब कट हो जाएंगे और हम गुणा कर लेंगे तो हमारे पास ये फोर्टी पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही हम ए और सी का निकाल लेंगे, ऐसे ही हम ए और बी का बी और सी का निकाल लेंगे। बहुत ही आसान है, इसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है law of retail gravitation model. ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। Law of retail gravitation direct पूछता है, कैलकुलेशन Breaking point theory का पूछता है, लेकिन मैंने सभी का यहाँ पर कैलकुलेशन लिखा हुआ है ताकि एग्जाम में कुछ भी फॉर्मूला पूछ ले तो आप इसको कर पाएँ। तो जो लॉ ऑफ Retail Gravitation है ये टेक्सास यूनिवर्सिटी है, टेक्सास यूनिवर्सिटी के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री इकोनॉमिस्ट डब्ल्यू जे रेले या रॉयली भी इनको बोलते हैं, इन्होंने 1931 में दिया था। ये जो मूल्य है, ये जो नियम है, ये जिसके अनुसार किसी स्थान के द्वारा नगरीय केंद्र, ये नगर का केंद्र है ए, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ ए, नगरीय केंद्र से प्राप्त किए गए फुटकर व्यापार की मात्रा उस नगर की जनसंख्या के प्रत्यक्ष अनुपात में, यानी कि ये इसका मास जितना ज्यादा होगा तो उतना ही उसका फुटकर व्यापार इंक्रीज होगा, उसका इन्फ्लुएंस एरिया बढ़ता जाएगा, ठीक है। तथा उस स्थान एवं नगर के बीच, ये एक स्थान है और ये एक नगर है, इसके बीच में जितनी डिस्टेंस होगा तो उसका ये विपरीत अनुपात में होगा, इनवर्स रिलेट कोरिलेट होगा, जिसे रॉयली इस नियम के द्वारा, इस फॉर्मूले के द्वारा एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। एस वन एस टू का मतलब है दिए गए दो नगरों के सापेक्षिक फुटकर विक्रय का भाग जो दोनों के बीच में किसी नगर या कस्बे को प्राप्त होता है। अब इस फॉर्मूले को आपको एग्जैक्टली याद रख लेना है कि फॉर्मूला क्या कह रहा है बस, और ब्रेकिंग पॉइंट हम डिटेल में यहाँ से पूछेगा, ठीक है। फॉर्मूला इसमें याद रखना है, किसने दिया लॉ ऑफ Retail Gravitation, रॉयली का द्वारा दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर इसको एक्सप्लेन भी किया जा रहा है कि कैसे करके इसको सॉल्व करना है। अब आगे आगे हैं Breaking point theory पर, ठीक। ब्रेकिंग पॉइंट देखिए, ओके, तो अगला है breaking point theory. Breaking point theory क्या कहता है, या अलगाव बिंदु सिद्धांत भी इसको कहते हैं। तो ये अलगाव बिंदु सिद्धांत कहता है, इसे सबसे पहले रेली का जो अभी Retail Gravitation मॉडल देखा है ना हमने, ये वाला Retail Gravitation मॉडल, तो उसी Retail Gravitation मॉडल में ये पी डी कन्वर्स, पी डी कन्वर्स ने उन्नीस सौ उनपचास में, 1949 में इसमें क्या किया, संशोधन किया, ठीक है, इसको रिवाइज किया। अलगाव बिंदु या ब्रेकिंग पॉइंट क्या होता है, ये देखिए पॉइंट ए है, ये लोकेशन बी है, लोकेशन ए और बी। ब्रेकिंग पॉइंट दो नगरों के बीच में ये वाला, ये ब्रेकिंग पॉइंट है, अलगाव बिंदु। दो नगरों के बीच उस बिंदु को कहते हैं जहां तक, जहां तक के व्यक्ति एक नगर में सेवा कार्यों का लाभ प्राप्त करता है।
करने हेतु आ सकते हैं तथा उससे आगे दूसरे नगर का प्रभाव क्षेत्र वृद्धि कर सकता है। इसको आप यहाँ पर भी कह सकते हैं, जो ये ब्रेकिंग पॉइंट है उन उस उस पॉइंट को कहते हैं दोनों नगरों के बीच में। जैसे मान लीजिए यहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर वस्तु है जिसका प्रोडक्शन होता है, वो कोई भी हो सकती है, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकती है। एक्स कोई प्रोडक्ट है वो यहाँ पर बनता है, एक्स प्रोडक्ट कोई है जो यहाँ पर बनता है, लेकिन ये एक्स प्रोडक्ट को मैक्सिमम कितनी दूरी से कोई व्यक्ति खरीदने आ सकता है। जैसे मान लीजिए कि ये थर्टी किलोमीटर है, इसके लोकेशन प्रोडक्शन पॉइंट से थर्टी किलोमीटर दूर है, जहां से कोई व्यक्ति इसको खरीदने आ सकता है। <clears throat> ठीक है, इससे आगे से, इससे दूर से नहीं आएगा। अगर वो थर्टी के बाद थर्टी फाइव किलोमीटर होगा तो इससे अच्छा वो इसी वस्तु को खरीदने के लिए इस बी पॉइंट पर चला जाएगा। तो इसकी मैक्सिमम डिस्टेंस का है, या जिसे आप इसकी रेंज ऑफ गुड कह सकते हैं, जिसे हम क्रिस्टॉलर के मॉडल में रेंज ऑफ गुड कहते हैं, वो यहाँ पर ब्रेकिंग पॉइंट है। तो ब्रेकिंग पॉइंट वो लोकेशन है जिससे कि किसी एक प्रोडक्ट को खरीदने के लिए उसके प्रोडक्शन पॉइंट पर ये व्यक्ति जा सकता है, उसे ब्रेकिंग पॉइंट कहते हैं, जो कि कर्नबर्स के द्वारा ग्रेविटी मॉडल के अनुसार एक्सप्लेन किया गया है। अब इसे एक्सप्लेन कैसे करते हैं, तो इसका फॉर्मूला है ये, ब्रेकिंग पॉइंट को हम कह सकते हैं इज इक्वल टू डिस्टेंस, दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, वन प्लस और रूट में यहाँ पर पी वन और पी टू ऐसे लिखा है, लेकिन ये हम इसे ऐसे कर सकते हैं P two divide by P one ऐसे। ये इसका फॉर्मूला है, इसको याद रखना, एग्जाम में इसे ऐसे ही सॉल्व करना है। अब जैसे यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर कहा गया कि दो सिटीज हैं, दोनों की पॉपुलेशन चौबीस हजार और छः हजार है, और इसको हमने इनके बीच का डिस्टेंस है अट्ठारह किलोमीटर, यानी कि लोकेशन ए चौबीस हजार के मतलब थाउजेंड, और लोकेशन बी जिसका लोकेशन है ये बी, इसका मतलब है कि ये आ, आ, वेट वेट हाँ, हम इसको क्या करते हैं, हमेशा जो ज़्यादा नंबर होता है उसको ऊपर लिखते हैं, तो इसे हम कह सकते हैं कि ये इधर, देखिए कैसे सॉल्व करना है इसको, ये आपको आएगा समझ में। यहाँ पर इसको लिख दीजिए छः हज़ार और यहाँ पर लिख दीजिए चौबीस हज़ार, ठीक है। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, अट्ठारह किलोमीटर, ठीक। कैसे सॉल्व करेंगे, breaking point is equal to distance कितना है अट्ठारह, ठीक है, और वन, ये तो क्योंकि फॉर्मूला है ना, वन प्लस, देखिए वन प्लस और कितना है बी, लोकेशन बी कितना है, लोकेशन बी, तो ये है आपका चौबीस हजार, चौबीस हजार और ए का छः हजार, जीरो से जीरो कट हो गए सब, छः चौको चौबीस, तो अट्ठारह वन प्लस इसको ऐसे उतारेंगे छः को चार चौबीस से गुणा करेंगे तो चार आएगा ना। अब दो का कितना हम निकालें कि दो का रूट हमें निकालना पड़ेगा ना बाहर निकालने के लिए, तो अट्ठारह वन प्लस दो दूना चार होता है, दो गुणा तो दो दूना चार होता है, तो ये इसका दो हो जाएगा। दो और एक जोड़ा तो तीन हो जाएगा ना, तो तीन हो गया, ऊपर है अट्ठारह नीचे है तीन, तीन छः के अट्ठारह, छः इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया। यानी कि ए और बी के बीच में जो ब्रेकिंग पॉइंट है जहां से इस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए व्यक्ति आ सकता है वो छः किलोमीटर है, छः किलोमीटर इसका ब्रेकिंग पॉइंट है। ऐसे करके इसको सॉल्व करते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये पूरा जो थ्योरी है समझ में आ गई होगी Retail Gravitation मॉडल की। अब हम इसके आगे डिस्कस करेंगे। इसके नोट्स कहाँ पर मिलेंगे आपको, तो मैंने आपको बता दिया है नोट्स कहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। अपने फीडबैक जरूर देकर जाइएगा, और अगर कुछ भी समझ में नहीं आया तो मुझे बता देना, मैं नेक्स्ट क्लास में समझा दूंगा। और इसके आगे अब हम कल डिस्कस करेंगे, आने वाली वीडियो है नियरेस्ट नेबर एनालिसिस, उसको डिटेल में मैं आपको बताऊंगा, ठीक। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। अपने फीडबैक देकर जाइएगा। Thank you so much.